हाय फ्रेंड, जोहार झारखंड, आप सभी को झारखंड में स्वागत है। चलिए आज हम लोग झारखंड की राजधानी रांची पहाड़ी मंदिर के दर्शन करते हैं और इसके हिस्ट्री जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। झारखंड की राजधानी रांची की PahariMandir की कहानी बेहद ही रोचक है। पहाड़ पर स्थित भगवान शिव का यह मंदिर देश की आज़ादी के पहले अंग्रेज़ों के कब्जे में था और वह यहाँ फ्रीडम फाइटर्स को फांसी दिया करते थे। आज़ादी के बाद से ही इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे के दिन इस मंदिर पर धार्मिक झंडा के साथ राष्ट्रीय झंडे को भी फहराया जाता है। यह देश का पहला मंदिर है जहां तिरंगा फहराया जाता है। रांची रेलवे स्टेशन से सात किलोमीटर की दूरी स्थित भगवान शिव के इस मंदिर को PahariMandir के नाम से जाना जाता है। पहाड़ी बाबा मंदिर का पुराना नाम टिरुबिरु था, जो आगे चलकर ब्रिटिश के समय में फांसीगिरी में बदल गया, क्योंकि अंग्रेज के राज में यहाँ फ्रीडम फाइटर्स को फांसी पर लटकाया जाता था। आज़ादी के बाद रांची में पहला तिरंगा झंडा यहीं पर फहराया गया था, जिससे रांची के ही एक स्वतंत्रता सेनानी कृष्ण चंद्र दास ने फहराया था। उन्होंने यहाँ पर शहीद हुए फ्रीडम फाइटर्स की याद और सम्मान में तिरंगा फहराया था। उसी समय से हर साल इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे पर यहाँ तिरंगा फहराया जाता है। PahariMandir में एक पत्थर लगा हुआ है जिस पर चौदह और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की आधी रात को देश की आज़ादी का मैसेज लिखा हुआ है। यह मंदिर समुद्र तल से 2140 फीट और जमीन से 350 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। मंदिर तक पहुंचने के लिए चार सौ अड़सठ सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। मंदिर से पूरा रांची शहर को देखा जा सकता है। PahariMandir में भगवान शिव की लिंग के रूप में पूजा की जाती है। शिवरात्रि और सावन के महीने में यहाँ शिव भक्तों की काफ़ी भीड़ रहती है। सुबह तीन बजे से ही यहाँ लोगों की भीड़ जमा हो जाए महीने में और पूजा अर्चना शुरू हो जाती है। भक्तों को बहुत विश्वास है यहाँ पहाड़ी बाबा पे। बहुत दूर दूर से लोग पूजा करने आते हैं, पूरे झारखंड से आते हैं। सालों भर पहाड़ी बाबा की पूजा होती है। हमारे यहाँ झारखंड में बहुत ही मान्यता है PahariMandir का, पहाड़ी बाबा का। और चारों तरफ तरफ हरियाली है तो लोग इसका आनंद लेने भी आते हैं। हमारे झारखंड भी बहुत ही खूबसूरत है। आप लोग भी कभी आइए यहाँ घूमने, आ सकते हैं आप लोग भी। देखिए बहुत ही सुंदर है और पहाड़ी बाबा के पास ज़रूर आइए दर्शन करने।